Capital E. Small s. Number 7. Capital W. Small s. Number 6.
Hello friends, welcome to my channel vba Fun. तो जैसा कि अभी आपने सुना कि हम CAPTCHA को बुलवा भी सकते हैं कि उसमें कौन-कौन से कैरेक्टर लिखे हुए हैं, कि कौन सा कैपिटल है, कौन सा स्मॉल है, कौन सा नंबर है, उसके साथ ये स्पीक करेगा। और इस CAPTCHA को जितनी बार चाहें उतनी बार हम इसे रिफ्रेश करके चेंज कर सकते हैं। और चेंज करके साथ में जब आप लॉगिन करेंगे तो इस CAPTCHA के वैल्यू को वो कैप्चर करेगा, अगर करेक्ट होगा तभी ये रीसेट करेगा। जैसे हम यहाँ पे ई डाल रहे हैं, क्यू डाल रहे हैं, 1 डाल रहे हैं, वाई डाल रहे हैं, ए डाल रहे हैं और 6 डाल रहे हैं। अभी अगर हम यहाँ पे रीसेट पे क्लिक करें तो एक मैसेज आएगा कि लॉक्ड है, लेकिन इसी में अगर आपने यहाँ पे गलत डाल दिया और इसे रीसेट पे जब क्लिक करेंगे तो कहेगा रॉन्ग CAPTCHA. तो एक Userform में कैसे हमने बनाया है कि आप एक डायनामिक CAPTCHA क्रिएट कर सकते हैं जिससे कि आपके एप्लीकेशन में एक अच्छा लुक आ जाए, उसके साथ आप अपने CAPTCHA को स्पीक करा सके, उसे जब चाहे तब रिफ्रेश कर सके। इसी तरह के नए नए वीडियो सीखने के लिए हमारे चैनल को जरूर फॉलो करें। और चलिए इसी के साथ स्टार्ट करते हैं। Unlock the power of VBA. आपको याद होगा कि हमने एक वीडियो बनाया था जहां पे डायनामिक पासवर्ड जनरेट कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पे देखेंगे, जैसे ही हम यहाँ पे क्लिक कर रहे हैं तो यहाँ पे क्या हो रहा था, एक डायनामिक पासवर्ड जनरेट हो रहा था। अब इसी मेथड को हम वहां पे यूज करेंगे, लेकिन CAPTCHA जो है यहाँ पे आपके Userform में कैसे आएगा, इस वीडियो को लंबा ना बनाने का मैंने सोचा था, इसीलिए इसके कुछ Userform की जो डिजाइनिंग है वो हमने ऑलरेडी पहले से कर लिया है, लेकिन इसमें क्या-क्या मैंने ऐड किया है वो हम आपको बता देते हैं। आप देखिए इसमें क्या करना है, सिंपल आपको ये एक Userform इंसर्ट करना है और इसे एक डिजाइन बना लीजिए जिसमें कि आप सारे चीज को डाल सकें। इसके बैकग्राउंड को आप कर लीजिए व्हाइट, तो हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे बैक कलर पे और यहाँ प्लेट में जाके इसे व्हाइट कर देंगे। उसके बाद इसका जो Userform यहाँ पे आप देख रहे हैं कि Userform 2 लिखा हुआ आ रहा है, इसको हम कैप्शन में जाकर हम चेंज कर देंगे रीसेट फॉर्म। यहाँ पे जब चेंज हो जाएगा तो आप देख रहे हैं कि लॉगिन फॉर्म में यहाँ पे हमने एक और इमेज लिया है, इमेज कंट्रोल। जैसे कि आप देखिए इमेज कंट्रोल कैसे लेंगे, तो हम इस Userform में जाइए, यहाँ पे इस टूल में, इस टूल से इमेज कंट्रोल, यहाँ पे आप देखिए ये इमेज कंट्रोल आपको मिलेगा, इसको इंसर्ट करना है यहाँ पे, तो उसको क्लिक करके यहाँ पे आप ड्रैग कर लीजिए और इसमें जो फोटो आप देना चाहें वो दे सकते हैं। तो हमने यहाँ पे क्या दिया है, जो हमारा फॉर्म ऑलरेडी यहाँ था हमारे vba Fun का, वही इमेज हमने यूज किया है। तो इसी को हम कॉपी करके यहाँ पे हम डाल लेते हैं, तो इसको हम पेस्ट कर लेते हैं।
ओके, उसी तरह यहाँ पे आप देखेंगे कि लॉगिन फॉर्म में हमने यहाँ क्या कर रखा था, यहाँ पे ऑलरेडी एक पहले से इमेज आप डाउनलोड करके एक ह्यूमन का इमेज हमने लिया है ग्रे कलर में और इसको भी एक इमेज कंट्रोल में ही इंसर्ट करके डाल दिया है, जैसे हमने इसमें डाला है, जो इस वाले में डाला है उसी तरह में। अब यहाँ पे आप देखेंगे कि ये जो आपका डिजाइन दिख रहा है यहाँ पे, ये भी एक इमेज यूज कर सकते हैं या आप एक लेवल यूज कर सकते हैं। तो लेवल में भी आप पिक्चर को इंसर्ट कर सकते हैं और इमेज को भी। तो हमने यहाँ पे इमेज कंट्रोल लिया है। इस इमेज कंट्रोल में हमने क्या किया है कि अपने पावर पॉइंट में यहाँ पे इस तरह का डिजाइन बनाया है। कैसे बनाया है कि पावर पॉइंट खोल लें और जैसे आप यहाँ पे देखिए कि ये क्या है कि एक ह्यूमन है और साथ में यहाँ पे राउंड टाइप का हमने एक शेप लिया है। तो हम यहाँ पे जाएंगे, इंसर्ट करेंगे, शेप में जाएंगे, यहाँ पे राउंड शेप का लेकर इसको हम जितना बड़ा चाहिए उतना बड़ा हम ले लेते हैं, इस तरह ले लेते हैं। इसके शेप फील्ड को हम वाइट कर देंगे, शैडो में हम इसे शैडो दे देंगे थोड़ा, कि जिससे कि वहां पे आप देख रहे होंगे कि दिख रहा था। अब देखिए इसके आउटलाइन को हमने क्या कर रखा था, यहाँ पे हटा रखा था, तो इसके भी आउटलाइन को हटाना है तो हम यहाँ शेप में जाएंगे, आउटलाइन में जाके नो कर देंगे। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, एक इमेज डालना है, कौन सा, ह्यूमन का। तो आप इंसर्ट में जाएंगे, यहाँ पे आइकॉन पे जाके आप यहाँ पे लिख दीजिए पीपुल सर्च करेंगे या ह्यूमन सर्च करेंगे तो आ जाएगा। देखिए ह्यूमन बहुत सारे आ गए, जैसे ये यहाँ पे आ गया है, यहाँ पे आ गया है, ये आ गया है। इसमें से जैसे हमने इसे यूज किया था, इसको इंसर्ट कर लेंगे और इसे भी हम ग्रे कलर में हम फील कर देंगे। तो यहाँ पे जाएंगे और ग्रे कलर में हम फील कर देते हैं, जो हमने बताया था कि इससे पहले जो इंसर्ट किया था, और इसे हम डाल देंगे यहाँ पे। इस दोनों को आप कर लीजिए ग्रुप, यहाँ पे ग्रुप में जाकर इसे ग्रुप करके इसको आप एक्सपोर्ट कर लीजिए एज ए जेपीजी। याद रहे किसमें, जेपीजी के नाम से आप सिलेक्ट कर लीजिए और इसका नाम कर दीजिए लॉग। लॉग के नाम से, यानी किसी भी नाम से कर सकते हैं, हम लॉग कर रहे हैं। अब हमें क्या करना है कि यहाँ पे मान लीजिए कि ये दूसरा Userform है, यहाँ पे एक और हम इमेज ले लेते हैं। तो इमेज कंट्रोल यहाँ पे ले लिया और इसे यहाँ पे सिलेक्ट करके उस पिक्चर को हम यहाँ पे इंटर इंसर्ट करेंगे। कैसे इंसर्ट करेंगे, तो पिक्चर में जाएंगे, पिक्चर प्रॉपर्टी में, और यहाँ पे आप देखेंगे कि हमने लॉक के नाम से बनाया था, इसे ओपन करेंगे। और देखिए ये बड़ा है, दिख नहीं रहा है, तो हम इसके साइज को, पिक्चर साइज मोड को क्या करेंगे, स्ट्रेच मोड में कन्वर्ट कर देंगे। तो आप देखेंगे यहाँ पे ये आ गया। अब इस इमेज का जो बैक स्टाइल है वो ट्रांसपेरेंट कर दीजिए एंड बॉर्डर स्टाइल को भी हटा दीजिए आप। तो अब आप यहाँ पे देखेंगे कि देखिए आ गया आपका ये चीज, राइट, डन। सेम यही चीज हमने यहाँ पे रिपीट किया है इस लॉगिन फॉर्म में।
और इसके अंदर हमने यहाँ पे आप देखिए हमने क्या किया है, जैसे रन कीजिए तो यहाँ पे आप देख रहे हैं तो आपका कर्सर है जहाँ पे आप कुछ लिख सकते हैं और यहाँ पे पासवर्ड डाल सकते हैं। फाइन। अब क्या किया है कि हमने यहाँ से एक ये टेक्स्ट बॉक्स लिया है और यहाँ पर इसे डाल दिया है और यहाँ पे डालने के बाद इसके जो बैक स्टाइल है ना उसको नल कर दिया है। तो इसको नल कैसे करेंगे, आप देखिए ये यहाँ पे दिख रहा है ना अभी, तो हम एक काम करते हैं, देखिए अगर आप ऐसे रखना चाहें तो ऐसे भी रख सकते हैं, ऐसे भी अच्छा लगेगा, बट वो आपके ऊपर निर्भर करता है कि किस तरह से देखना चाहते हैं, यानी आप अपने Userform को किस तरह से देखना चाहते हैं। तो आप इसे सेलेक्ट करके, अब जैसा मैंने बनाया है वैसा करना है तो क्या करना है, इसे सेलेक्ट करना है, इसके बैक बॉर्डर स्टाइल पे डबल क्लिक करना है। तो आप देखेंगे यहाँ पे बॉर्डर आ गया। अब एक बार और क्लिक करेंगे तो ये बॉर्डर यहाँ से हट जाएगा और यहाँ पे कोई कंट्रोल आपको नहीं दिखेगा ऐसे, जब तक कि आप इसे रन नहीं करेंगे। और यहाँ पे आप देखेंगे आपका कर्सर आ गया है, राइट। तो हम अभी क्या करते हैं, यहाँ पे ऑलरेडी पहले से इंसर्ट है ये, तो हम इसी को रहने देते हैं। उसी तरह इसी को कॉपी करके यहाँ पे डाल लीजिए, राइट। तो देखिए इसका नाम हमने कर दिया था यूजर आईडी और इसका नाम कर दिया था पासवर्ड। यहाँ पे आप देखेंगे पासवर्ड हमने कर दिया है। अब पासवर्ड में आप देख रहे होंगे कि जब हम यहाँ पे कुछ लिख रहे हैं तो ये क्या हो रहा है, पासवर्ड यानी स्टार स्टार का सिंबल आ रहा है केवल। तो इससे हम कैसे चेंज करेंगे, तो देखिए इसको सेलेक्ट करके इस प्रॉपर्टी में आप जाइए और यहाँ पे पासवर्ड कैरेक्टर, ये देख रहे हैं ये वाली प्रॉपर्टी जो है, यहाँ पे जो कैरेक्टर आप फिट करेंगे वही कैरेक्टर दिखाई देगा। जैसे अगर हमने यहाँ पे क्वेश्चन मार्क कर दिया और अगर हम इसे रन करते हैं तो आप कुछ भी लिखेंगे तो ये क्वेश्चन मार्क ही दिखेगा, राइट। तो क्योंकि ये स्टैंडर्ड है कि यहाँ पे हम क्या यूज करते हैं, स्टार यूज करते हैं, तो हम इसके पासवर्ड कैरेक्टर में जाके स्टार चेंज कर देंगे। अब यहाँ पे हमें लेना है कि जब आप यहाँ पे रन करें तो यहाँ पे CTPTCHA आ जाए, और CTPTCHA आए तो यहाँ पे उस CTPTCHA की वैल्यू आपको टाइप करना है देख के। तो उसके लिए आप क्या करोगे, ये हमने सिंपल एक टेक्स्ट बॉक्स लिया है, जैसे बाकी जगह लिया है उसी तरह ये टेक्स्ट बॉक्स भी लिया है। इसके फॉन्ट साइज वगैरह को हमने थोड़ा सा बड़ा रखा है और इसको फॉन्ट जो देना था वो मैंने दे दिया है। जैसे अभी मैंने दिया है ट्रिबसेक्ट एम एस, नाम भी मुझसे नहीं पढ़ा जा रहा है पूरा, लेकिन मुझे फॉन्ट ये अच्छा लगता है। और यहाँ पे जहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे हमें CTPTCHA के लिए जगह दिए हुए हैं और ये क्या है, ये इमेज है। आप सिंपल ये इमेज कंट्रोल को क्या करना है, इंसर्ट करना है कहीं पे, और इसके डिजाइन को क्या करना है, इसके बैक स्टाइल को ट्रांसपेरेंट करना है, बॉर्डर स्टाइल को नन कर देना है। आप देखेंगे यहाँ पे अगर व्हाइट है तो यहाँ पे भी ये व्हाइट दिख रहा है, या इसके बैक स्टाइल को आप व्हाइट कर सकते हैं, यहाँ पे व्हाइट कर सकते हैं और इसके बॉर्डर बैक स्टाइल को ओपेक कर देंगे तो ये व्हाइट हो गया। तो इसी तरह हमने यहाँ पे क्या किया है, इसको लिया है इमेज कंट्रोल। तो यहाँ पे हमने क्या किया, इमेज कंट्रोल लिया है। अब आता है कि यहाँ पे ये जो बटन आप देख रहे हैं ये क्या है, ये एक कमांड बटन है। आप देखेंगे जैसे कि अभी हम यहाँ पे कोई कमांड बटन ले लेते हैं और इसमें से कैप्शन को हटा दीजिए आप, कैप्शन को हटा के और इसमें जो इमेज आप इंसर्ट करना चाहेंगे वो इमेज इसमें आप इंसर्ट कर सकते हैं। ये पिक्चर प्रॉपर्टी में जाएंगे, यहाँ पे देखिए पिक्चर जाइए, और अगर हमने यहाँ पे ये पिक्चर बना रखा था और ये पिक्चर आएगा कहाँ से, ये भी आपके पावर पॉइंट में आ जाएगा। आप इसे ओपन करेंगे तो आप देखिए यहाँ पे ये इंसर्ट हो गया। अब इस बटन को भी हम व्हाइट बैकग्राउंड दे देंगे, तो हम यहाँ पे जाएंगे और बटन में जाके इसके व्हाइट कर देंगे, जिससे कि ये देखने में अच्छा लगेगा। और ये रिफ्रेश भी आप ले सकते हैं कहाँ से, पावर पॉइंट से। कैसे, तो चलिए वो भी देख लेते हैं। यहाँ पे इंसर्ट में जाइए और यहाँ पे आइकॉन में कर दीजिए क्लिक, और यहाँ पे आपको क्या सर्च करना है, माइक साउंड के लिए। तो साउंड आप लिखेंगे ना तो उससे रिलेटेड फोटो यहाँ पे आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे आ गया। अब यहाँ पे ये वाला हमने सेलेक्ट किया था, तो इसको सेलेक्ट करके इंसर्ट कर लीजिए, तो यहाँ पे आ गया। अब इसका कलर वगैरह चेंज करना है तो ग्राफिक में जाके जो कलर देना है आपको वो कलर आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। इसको सिलेक्ट करके जो डिजाइन देना है, इसमें शैडो वगैरह देना है तो आप शैडो दे दीजिए। तो इफेक्ट में जाएंगे, हम शैडो में जाएंगे और इस पर क्लिक कर देंगे तो इसमें शैडो भी आ गया। फिर इसको क्या करेंगे, जस्ट हम एक्सपोर्ट कर लेंगे एज ए जेपीजी। जैसे यहाँ पे अगर जेपीजी करेंगे तो आप देखिए यहाँ पे ऑलरेडी हमने साउंड का बना रखा था सेम चीज। उसी तरह रिफ्रेश का ले सकते हैं, उसी तरह आप इस रीसेट बटन को ही बना सकते हैं। और ये रीसेट बटन हमने कैसे बनाया है, तो ये हमने बनाया है पावर पॉइंट से ही इमेज बनाकर और यहाँ पे इंसर्ट कर लिया है। अब चलते हैं कि जब हम इसे रन करें तो यहाँ पे CTPTCHA दिखना चाहिए। तो CTPTCHA कैसे दिखेगा, तो इसके लिए आपको क्या करना है, अब यहाँ पे काम आता है कि एक इंसर्ट करना है शेप। तो यहाँ पे शेप पे हम जाएंगे और इससे क्या करेंगे कि एक शेप इंसर्ट कर लेते हैं, राइट। और इसके शेप का थोड़ा डिजाइन दे देते हैं कि CTPTCHA की तरह ये दिखे। तो हम इसको सिलेक्ट करते हैं और इसके फॉर्मेट शेप में जाकर यहाँ पर जाएंगे, फील में हम यहाँ पे कर लेते हैं पैटर्न फील, और यहाँ पे हम कोई एक कलर चेंज कर लेते हैं। तो मान लीजिए कि हम इस तरह का कलर चाहते हैं चेंज करना और इसका कलर जो है ये वाला कलर हम ये वाला रखना चाहते हैं, या इसको दूसरा कर देते हैं, थोड़ा सा लाइट में कर देते हैं और थोड़ा लाइट कर देते हैं। अब इसे राइट करना है, जैसा करना है कर सकते हैं। हम यहाँ पे ये वाला कलर डाल रहे हैं। अब इसमें जो है आउटलाइन इसका हटा दीजिए आप। तो हम सेप फॉर्मेट में चलेंगे, सेप आउटलाइन में नो आउटलाइन करेंगे। अब देखिए अगर इसमें आप कुछ भी लिखते हैं, मान लीजिए कि अजय कुमार, तो ये क्या हो रहा है, व्हाइट है, तो इसको थोड़ा डिजाइन करके क्या करेंगे, इसके फॉन्ट साइज को बड़ा कर देंगे। तो हम इसका फॉन्ट साइज बड़ा लेते हैं और ये फॉन्ट जो है कोई एक बड़ा वाला ले लेते हैं जिससे कि अच्छा लगे देखने में। फाइन। अब जैसे देखिए ए, इसको सिलेक्ट करते हैं A E nine A O three, ये लिखना है हमें। अब इसे हम करते हैं सेंटर और सारा सेंटर अलाइनमेंट कर देंगे।
अब देखिए इसे और बड़ा करना है तो और बड़ा हम कर सकते हैं, थोड़ा और बड़ा कर देते हैं, लेकिन इसको थोड़ा सा थ्री डी लुक देना है। थ्री डी लुक देने के लिए क्या करेंगे, हम इसके शेप में ही जाएंगे और यहाँ पर शेप फॉर्मेट में जाइए और स्पेशल इफेक्ट में थ्री डी रोटेशन में चले जाइए और यहाँ पे आप सिलेक्ट कीजिए कि किसको आपको सिलेक्ट करना है। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, हमें केवल टेक्स्ट में लगाना है थ्री डी इफेक्ट, हमें पूरे में नहीं लगाना है, केवल टेक्स्ट में। चलिए इसे थोड़ा बड़ा करते हैं और इसे हम क्या करेंगे, यहाँ पे जाएंगे स्पेशल इफेक्ट में और यहाँ पे थ्री डी रोटेशन पे जाके हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं कि जो आपको डिजाइन देना है दीजिए। हम यहाँ पे मान लीजिए कि ये वाला डिजाइन या इस डिजाइन को हम सिलेक्ट कर लेते हैं। अब इस फॉन्ट का कलर भी अगर आपको चेंज करना है तो आप इजीली यहाँ से चेंज कर सकते हैं, जो कलर देना चाहते हैं वो कलर दे सकते हैं। एक बार यहाँ पे सेट करना होगा आपको, आप ये कलर देना चाहते हैं, ये कलर देना चाहते हैं तो ये कलर दे दीजिए। इसे थोड़ा छोटा और कर देते हैं, फाइन, ये सही है, ओके। अब हमें क्या करना है, एक लेना है, इंसर्ट करना है क्या, ग्राफ। तो कोई भी ग्राफ एक सिलेक्ट कर लीजिए, इसे भी आप छोटा कर लीजिए जिस साइज में आपको ये इमेज चाहिए। तो कोशिश कीजिए कि जितना इसका विड्थ और हाइट है उतना ही इसका रखें। तो इसका विड्थ और हाइट कितना है, तो हम यहाँ पे देखेंगे पॉइंट एट टू है और point one point three seven है, तो इसका भी कर देंगे जीरो पॉइंट एट टू, इसको कर देंगे जीरो पॉइंट एट टू और इसको कर देंगे थ्री सेवन। इसके आउटलाइन वगैरह को भी आप नल नील कर दीजिए। उससे पहले इस दोनों का एक नाम दे दीजिए। तो इसका नाम हम दे देते हैं टेक्स्ट, कि इसमें टेक्स्ट है, और इसका नाम हम कर देते हैं CAPTCHA. इसको यहाँ से कट करके सिंपल आपको इसमें पेस्ट कर देना है, दैट्स इट. ये हो गया यहाँ पे। अब इसका काम ये खत्म हो गया। अब हमें करना क्या है, इसको हम उठा के कहीं रख दीजिए या ऐसे जगह रखिए, हाइड नहीं करना है, बस ध्यान रहे ये जिस सीट में रहेगा उसी सीट से रन होना चाहिए। तो हम इसे क्या करेंगे, हम कहीं हाइड कर देते हैं इसे, मान लीजिए कि ऐसे जगह रख देते हैं जहां से इसे देखा ना जा सके, तो हम यहाँ पे इसे रख देते हैं और इसे इधर कर देते हैं। अब आपके स्क्रीन पे ये दिखेगा नहीं, ये सिलेक्ट हो गया, तो यहाँ से कोई इसे डिलीट कर सकता है। तो इसके लिए क्या करेंगे, हम इसे हाइड कर देंगे और कोड के थ्रू हम इसको विजुअल दिखाएंगे। कैसे दिखाएंगे, तो चलिए, तो अभी हम चलते हैं यहाँ पे फाइंड सेलेक्ट ऑप्शन में, सिलेक्शन पेन में, और यहाँ से हम इसको हाइड कर देते हैं। उसके बाद Userform में चलिए, चलिए ये सब हटा देते हैं। Userform जब इनिशियलाइज हो तो उस समय क्या हो, इनिशियलाइज में जाएंगे और यहाँ पे कर देंगे सीट वन डॉट शेप्स, और शेप्स का नाम हमने क्या रखा था, CAPTCHA, जो चार्ट का नाम है, captcha dot visual equal to M O C true.
और जब क्लोज हो, क्यूरी क्लोज पे हम क्या करें कि जब क्लोज होगा, कोई अगर आपका Userform क्लोज करता है फिर वो दिखना नहीं चाहिए, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, equal to M S O false. अब आप इसे रन कीजिए तो अभी दिखना शुरू हो गया, जिससे कि आपका कोड काम करना शुरू करेगा। और इसको क्या करेंगे, सबसे लास्ट में रख देंगे, जिससे कि ऐसे रन टाइम में आपको ये दिखाई नहीं देगा, यहाँ पे रहेगा ऐसे, राइट। अब इसे रन कीजिए तो अब दिखाई नहीं दे रहा है, फाइन। लेकिन जैसे ही आप क्लोज करेंगे तो क्या होगा, ये दिखाई देना बंद हो जाएगा, फाइन। तो अभी हमें काम करना है तो हम क्या करते हैं, अभी देखते हैं, हालाँकि अभी देखना नहीं है। अब चलते हैं हम अपने Userform में, और Userform इनिशियलाइज में हमने आपको बताया था एक कोड कि कैसे हम पासवर्ड जनरेट करते थे, उसी मेथड को हम यूज करेंगे। तो उस चीज में टाइम बचाने के लिए हम क्या करते हैं कि ऑलरेडी हमने बना रखा है, उसी को कॉपी करके ले आते हैं। तो हम यहाँ पर इसे पेस्ट कर देंगे, राइट। अब हमने यहाँ पे इसे पेस्ट कर दिया। अब इसमें क्या था कि हमने क्या बताया था कैसे हम नंबर को कैरेक्टर में कन्वर्ट कर सकते हैं, और नंबर हम कैरेक्टर का नंबर कैसे जानेंगे, इसके लिए हमने ये वीडियो में डिटेल से बताया था कि कैसे आप इस तरह का नंबर कैरेक्टर जनरेट कर सकते हैं विथ नंबर, जिससे कि आप जो कि आप यूज करते हैं रैंड बिटवीन का फंक्शन, उसी चीज को हमने यहाँ पे यूज किया था, जिसके बारे में पूरा डिटेल में इस वीडियो में हमने बता रखा है। अब यहाँ पे देखिए, फिर भी एक बार हम इसे दोबारा से रिकैप कर देते हैं। ये कैरेक्टर जो है, कैरेक्टर पैंसठ से नब्बे के लिए क्या होता है, ये अपर केस के लिए होता है, A B C A to Z तक का जो भी कैरेक्टर होता है कैपिटल लेटर, वो क्या है 65 से 90 अगर डालेंगे, जैसे आप Excel में चलो, Excel में आप यहाँ पे चलो और यहाँ पर मैं बड़ा करता हूँ और यहाँ पे लिख देता हूँ इक्वल टू कैरेक्टर 65, तो आप यहाँ देखेंगे ए आ गया। अगर यहाँ पे आप 66 करेंगे तो ये बी आएगा। इसी तरह यहाँ पे आप देखिए 65 से 90 तक क्या होता है, 26 कैरेक्टर जो आपका अपर केस है वो आएगा, और उसको हम रैंड बिटवीन कर रहे हैं क्योंकि जितनी बार ये रन हो तो ये चेंज होता रहे। अब स्मॉल के लिए क्या है, 97 से 122, तो आप यहाँ पे देखेंगे अगर हम यहाँ पे कर दे कैरेक्टर 97 तो देखिए ये स्मॉल आ गया। तो उसी तरह यहाँ पे 97 से 122 तक हमने स्मॉल के लिए लिया, और नंबर हमारा होता है 48 से 57 तक का। यहाँ पे नंबर भी देख लीजिए, यहाँ पे हमने कर दिया 47, तो देखिए 47 नहीं है, कब से 48 से है, तो हम यहाँ पे डालते हैं 48, तो आप देखिए ये जीरो हो गया। अगर यहाँ पे हम 49 कर दें तो ये क्या हो गया, एक हो गया। तो ये नंबर है बेसिकली, कैरेक्टर नंबर आप इसे बोल सकते हैं। अब चलिए, तो ये नंबर हमारे यहाँ पे क्रिएट हो गया। अब हमें क्या करना है कि ये जो वैल्यू अगर हम इसे एक बार रन करें तो आप देखेंगे जैसे ही एफ एट प्रेस करेंगे तो देखिए यहाँ पे क्या आया, एन कैपिटल है, के स्मॉल है, सिक्स है, एल कैपिटल है, पी स्मॉल है, नाइन नंबर है। अब इस चीज को हमें कहाँ लिखना है, बेसिकली इस चीज को हमें इस कैरेक्टर के अंदर लिखना है, इस वाले में। और इस शेप का नाम क्या था, टेक्स्ट का नाम। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे चलेंगे और लिखेंगे सीट वन डॉट शेप्स, और शेप्स का नाम क्या रखा था, CAPTCHA डॉट सेलेक्ट कर लेंगे। तो ये क्या होगा, हमारे CAPTCHA को यहाँ पे, यहाँ पे आप देखेंगे कि इस CAPTCHA को ये सेलेक्ट कर लेगा। चलिए इसे थोड़ा और इधर करते हैं और इसे साइड में रखेंगे। तो चलिए अगर हम इसे रन करें तो देखिए ये क्या हुआ, इसे सेलेक्ट कर लिया, राइट। अब सेलेक्ट करने के बाद हम क्या चाहते हैं, जो ये टेक्स्ट वैल्यू निकला है इसको इसके अंदर लिखें। तो कैसे लिखेंगे, तो यहाँ पे कर दीजिए आप एक्टिव चार्ट डॉट शेप, और शेप का नाम क्या था, उसके अंदर जो ये शेप हमने इंसर्ट किया था इसका नाम क्या था, इसका नाम था text dot text frame two dot text range dot text equal to क्या करना है हमें, टेक्स्ट वैल्यू। अब आप इसे ऊपर ले जाकर अगर दोबारा रन करें तो क्या हुआ है, यहाँ पे आ गया, राइट। अब आप कह रहे होंगे कि ये नीचे आ गया, नीचे नहीं आना चाहिए, तो देखो इसे आप चेंज कर सकते हो। इसे क्या करना है, थोड़ा सा इसे बड़ा कर दो, इसे थोड़ा सा बड़ा कर दो, तो ये आ जाएगा एक में। लेकिन अगर दो में भी आता है तो कोई दिक्कत नहीं है, और अच्छी बात है कि इस तरह आपको दिखेगा, राइट। तो जिस तरह का डिजाइन बनाना चाहें आप बना सकते हैं। तो हम इसे ऐसे ही रखते हैं अभी, थोड़ा सा बड़ा ही, जिससे कि थोड़ा सा बड़ा दिखे आपका CAPTCHA. ओके, अब यहां पर तो आ गया। अब हमें चेक करना है, चलिए अब रन करते हैं। आप चाहते हैं कि ये जो है यहाँ पे शो होना चाहिए, तो इसके लिए हमें क्या करना है कि यहाँ पर जो फाइल, जैसे इसे आप रन कीजिए पहले, ये जो आपका CAPTCHA है इसको क्या करना है, हमें पहले एक्सपोर्ट करना है जेपीजी फाइल में। तो जेपीजी फाइल में हम क्या करेंगे, यहाँ पे जाएंगे और लिखेंगे, सबसे पहले एक फाइल पाथ बना लेते हैं। तो फाइल पाथ हम कहाँ बनाएंगे, एक टेम्पोररी फोल्डर में। जो आप जानते हैं ना कि यहाँ पे जो ये टेम्प फोल्डर होता है, इस फोल्डर का अगर लोकेशन आपको देखना है तो या आप ऐसे डाल सकते हैं लोकेशन, लेकिन हर सिस्टम में अलग-अलग हो सकते हैं। तो इसीलिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे सिंपल यूज करेंगे इन्वायरमेंट, इन्वायरन एंड इसमें करके टेम्प लिख देंगे। उसके बाद एंड करके यहाँ पे फिर स्ट्रिंग में लिख दीजिए, कोई भी पिक्चर का नाम बना दीजिए, तो पिक डॉट जेपीजी करके हम एक फाइल का पाथ बना देते हैं। उसके बाद करेंगे एक्टिव चार्ट डॉट एक्सपोर्ट और फाइल पाथ, राइट। अब जैसे ही ये एक्सपोर्ट होगा उसके बाद क्या होना चाहिए, जो हमारा ये लॉगिन फॉर्म है यहाँ पे, इसमें ये पिक्चर शो होना चाहिए। तो इसका नाम क्या है, तो इसका नाम है इमेज CAPTCHA. तो चलिए हम USERFORM इनिशियलाइज में चलते हैं और यहाँ पे करते हैं me dot image captcha dot picture equal to load picture, और कौन सा करना है, फाइल पाथ करना है। तो हम यहाँ पे कर देंगे फाइल पाथ।
और लोड होने के बाद जो फाइल ये सेव हुआ है इसको चाहते हैं हम डिलीट कर देना, तो सिंपली हम यहाँ पे लिख देंगे कील फाइल पाथ। अब आप इसे एक बार रन कीजिए तो आप देखेंगे ये पिक्चर यहाँ पे दिख गया। अब एक चीज नोटिस कीजिएगा, ये आपने अभी तक नहीं देखा होगा या सुना होगा। सपोज दैट मान लीजिए कि इसे तो मैंने अभी कि किस मोड में, यहाँ पे पिक्चर साइज मोड जो है वो किसमें कर रखा है, स्ट्रेच मोड में। अगर आप इसे क्लिप मोड में करेंगे तो ये काम अच्छा से नहीं करेगा। जैसे रन किया तो देख रहे हैं ये बड़ा हो गया, और इसे आप यहाँ से मैनुअली जाकर अगर आप इसे थोड़ा छोटा कर देते हैं, अब अगर इसे आप रन करते हैं तो आप देखेंगे अब ये फिक्स आ गया, पूरा आपके स्क्रीन में आ गया है। लेकिन हम चाहते हैं ये बड़ा हो या छोटा हो, यहाँ पे फिक्स आए, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे यहाँ पे हम इसको कर देंगे पिक्चर साइज मोड में जाके इसे हम कर देंगे स्ट्रेच, राइट। जिससे क्या है कि आपका स्क्रीन चाहे जितना बड़ा हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, यहाँ पे पूरे साइज में दिखाई देगा। अब हमें करना है कि जब हम इसमें डालें कोई भी M X zero J T seven, तो ये जब हम क्लिक करें तो हमें बताए कि हम ये गलत डाल रहे हैं या सही डाल रहे हैं। इस CTPTCHA को थोड़ा बड़ा करते हैं जिससे कि इमेज जो है ना सही से पता चले आपका। और ये देख रहे हैं फॉन्ट साइज फिर गड़बड़ हो गया, तो इसके फॉन्ट साइज को हम बड़ा कर देते हैं, फाइन। अब इसे हम रन करते हैं और इसे थोड़ा ऐसे करते हैं। अब इसको रन कीजिए यहाँ पे, अभी ये क्या आ रहा है, सही आ रहा है। अब चलिए हम चलते हैं Userform में और यहाँ पे लॉगिन फॉर्म में यहाँ पे हम क्लिक करेंगे कि चेक करें कि चेक कैसे करेगा कि ये लॉग ये जो CTPTCHA डाला है वो सही डाला है कि नहीं डाला है। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, हमने जो इसमें वैल्यू लिया है, अब देखिए इसमें जो वैल्यू हमने लिया है इस वैल्यू को कहीं स्टोर करना पड़ेगा ना। तो हम जब Userform इनिशियलाइज करेंगे तो जो हमने यहाँ पे टेक्स्ट वैल्यू किया है इसको हम कॉपी करके यहाँ पे कर देंगे dim text value as a string, right. उसके बाद इस लॉगिन फॉर्म में जाके आपको यहाँ पे क्लिक करना है रीसेट बटन में, और आपको ये देखना है कि if me dot text box one, text box one क्यों हमने किया है, क्योंकि इसका नाम टेक्स्ट बॉक्स वन ही है। अब इसका नाम अगर दूसरा चेंज करेंगे तो दूसरा लिखना होगा, तो अभी हम टेक्स्ट बॉक्स वन रखने देते हैं और काम आगे बढ़ते हैं। Equal to text value, then message box है लॉगिन is message box क्या है, wrong captcha, right, wrong wrong captcha आ गया, राइट। इसे थोड़ा छोटा कर लेते हैं। अब अगर हम यहाँ पे डालते हैं जेड आई वन, एक चीज और जो है यहाँ पे वही फॉन्ट इसमें भी यूज करना चाहिए, तभी तो आप मिला पाएंगे, क्योंकि एल और आई कभी-कभी क्या होता है कंफ्यूजन क्रिएट करता है। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, उसके लिए हम यहाँ पे जाएंगे और इसके फॉन्ट को भी हम कर देंगे यही वाला। इसका फॉन्ट का नाम क्या था, अगर इसके फॉन्ट को देखें तो एडलम डिस्प्ले था, तो इसको कॉपी कर लेंगे और इसमें जाकर देखते हैं कि क्या इसमें ये फॉन्ट है या नहीं है। ये भी देखना होगा कि इसमें फॉन्ट है या नहीं है। तो यहाँ पे ये फॉन्ट नहीं है, तो कोई ऐसा फॉन्ट यूज कीजिए जो कि आपके एक्सेल में भी हो और यहाँ पे भी हो, राइट। तो इसके लिए हम कौन सा फॉन्ट यूज कर सकते हैं? अगर हम एरियल बोल्ड कर दें, एरियल राउंडेड एम टी, ओके, और यहाँ पे भी इसको कर देते हैं एरियल राउंडेड, राइट। अब इसको हम थोड़ा और बड़ा कर सकते हैं। अब इस यहाँ पे जाते हैं और रन करके देखते हैं। अब हम यहाँ पे लिखते हैं Z Z Z nine M F five और रीसेट पे जब क्लिक करेंगे तो क्या कर रहा है, लॉग इन। लेकिन इसी में जब आप इसको स्मॉल कर देंगे और इसे रीसेट पे क्लिक करेंगे तो कहेगा रॉन्ग CAPTCHA, राइट। यहाँ तक सही हो गया। लेकिन अब मेन आता है सवाल इसके स्पीकिंग पे। तो देखिए स्पीकिंग के लिए बहुत ही सिंपल सा तरीका है, बट वो सिंपल तरीका अच्छा काम नहीं करता है। अब सपोज इट मान लीजिए हमने इस पे क्लिक किया और यहाँ मैंने कहा application dot speech dot speak, और स्पीक क्या कराना है हमें, टेक्स्ट वैल्यू, तो हम यहाँ लिखेंगे टेक्स्ट वैल्यू। अब आप इसे रन कीजिए। अगर आप इसे रन करेंगे तो आवाज तो आएगा, लेकिन नोटिस कीजिएगा सुनने के बाद
AZ5LD5.
क्या बोल दिया, A J A G five L D five. लेकिन ये आपको कैसे पता चलेगा कि ये कैपिटल ए है, स्मॉल जे है, नंबर फाइव है, कैपिटल एल है, स्मॉल डी है, फाइव। कुछ चीजों में तो पता चल जाता है देखने पे, लेकिन कुछ चीजों पे पता नहीं चलता है कि वो आई है कि एल है, आई कैपिटल आई है कि स्मॉल एल है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ये बहुत ही ट्रिकी है। ओके, ट्रिक से पहले अब हम चाहते हैं कि यहाँ पे ये रीसेट पहले हो जाए। जब हम इस पे क्लिक करें तो ये चेंज होना चाहिए। तो ये चेंज कैसे होगा, तो इसके लिए भी बहुत ही सिंपल सा है। आपको सिंपल क्या करना है, इसी Userform इनिशियलाइज को कॉपी कर लीजिए और इस लॉगिन फॉर्म में जाके इस रिफ्रेश बटन में इसे पेस्ट कर दीजिए और इसे रन कीजिए। अब यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, ये चेंज होता रहेगा। फाइन, देख रहे हैं यहाँ पे जो चेंज हो रहा है वही यहाँ पे आपको दिख रहा है। अब चलिए यहाँ तक भी हो गया। अब हमें ये स्पीच जो है थोड़ा सा बदलना है। अगर अभी आप बोलेंगे तो देखिए, अभी अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो देखिए किस तरह आवाज आएगा।
AM0UB9.
अभी तो ऐसा आ रहा है, लेकिन कभी अगर ऐसा आएगा ना जैसे कि एल ओ तो लो नाइन ऐसे बोल देगा। जैसे इसको देखिए कुछ ऐसा वर्ड लेता हूं, ये देखिए
WF3XF4.
ये भी ठीक बोल रहा है, ये भी ठीक बोल रहा है, ये देखिए, देखिए ये क्या किया, बी के को एक साथ बोल दिया, B K seven Y W one, right.
BK7YW1.
लेकिन हम यहाँ पे चाहते हैं कि हर एक कैरेक्टर के बारे में हमें बताए कि ये क्या है, कैपिटल है, स्मॉल है। तो उसके लिए क्या करना है, तो चलिए यहाँ पे हम चलेंगे, लेकिन उससे पहले ये ध्यान रखिए, यहाँ पर जो हमने ये टेक्स्ट वैल्यू क्या किया था, एक साथ मर्ज किया था। यहाँ पे हमने क्या किया था, सबका अलग अलग रैंड बिटवीन निकाला था और यहाँ पे सबको एक साथ एंड के साथ मर्ज कर दिया था, जिससे कि ये टेक्स्ट जो है हमारे इसमें दिख रहा था। यहाँ पे वो टेक्स्ट हमें दिख रहा था। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसमें जाएँगे और इसमें थोड़ा सा चेंज करेंगे। चेंज क्या करेंगे देखिएगा, यहाँ पे यहाँ पे हम करेंगे इस एंड और इस एंड के बीच में हम एक डबल कोट में कॉमा दे देंगे, राइट, और फिर एंड कर देंगे। अब इस चीज को आप कॉपी कर लीजिए, यहाँ पे थोड़ा नोटिस कीजिएगा, ध्यान दीजिएगा कि हम कैसे कर रहे हैं, और इसको कॉपी करके सबके बीच में कॉमा दे देंगे। अब अगर अभी हम रन करें तो क्या होगा, सबके बीच में यहाँ पे भी कॉमा दिख रहा है, जबकि हमें यहाँ पे कॉमा नहीं देखना है। तो इसके लिए हम चलेंगे इसमें और यहाँ पर कर देंगे, यहाँ पर कर देंगे जो हम टेक्स्ट फ्रेम में हम डाल रहे हैं एक्टिव चार्ट में, जो यहाँ पे फील कर रहे थे, यहाँ पे हम क्या कर देंगे, रिप्लेस, रिप्लेस, और क्या हमें रिप्लेस करना है, तो रिप्लेस करना है कॉमा, और किसके साथ, तो ब्लैंक के साथ, और इंटर कर देंगे। अब आप रन करो यहाँ पे, तो आप देखो यहाँ पे क्या हुआ, P S one T capital T small T और जीरो आ गया। लेकिन अगर अभी आप यहाँ पे डाले P S one T T zero और रीसेट करेंगे तो बोलेगा रॉन्ग CTPTCHA, जबकि हमने यहाँ पे क्या किया, हमने तो सही डाला है। ये गलत इसलिए बता रहा है क्योंकि आपको पता है कि यहाँ पे जो टेक्स्ट वैल्यू है ये क्या है, ये टेक्स्ट वैल्यू तो हमने यहाँ पे क्या डाला था, कॉमा डाला था। इसी में अगर आप इसमें सबके पीछे कॉमा डाल दीजिए और इसे रीसेट करो तो अभी कहेगा लॉग इन। तो हम तो ये नहीं करेंगे ना, तो हमें कोडिंग के थ्रू इसे हटाना है। तो कैसे हटाएँगे, तो हम यहाँ पे जाएँगे और जब ये कोड लिख रहे हैं ना, जहाँ पे रीसेट फॉर्म के लिए हम कह रहे हैं, यहाँ पे देखिए जहाँ पे रीसेट करने के लिए हम बोल रहे हैं, यहाँ पे टेक्स्ट वैल्यू में भी सेम वही चीज हम लिख देंगे, रिप्लेस टेक्स्ट वैल्यू कॉमा और ब्लैंक। अब इसको अगर आप रन करेंगे और यहाँ पे अगर डालते हैं A T six N V five और इसको रीसेट करेंगे तो अभी कहेगा लॉग इन। लेकिन अभी भी ये स्पीकिंग जो है
AT6NV5.
अभी क्या बोल रहा है,
AT6NV5.
ये बोल तो रहा है सही, कोई दिक्कत नहीं है, अलग-अलग बोल रहा है। लेकिन जो एटी को एट बोलते थे ना पहले, एक साथ बोल देता था, वो अब नहीं बोल रहा है, इतना तो हो गया। लेकिन अब हम चाहते हैं कि जब जो कैपिटल हो वो बोले कैपिटल ए, स्मॉल हो तो कैपिटल टी, नंबर हो तो नंबर सिक्स। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, तो इसके लिए हम जाएँगे अपने स्पीकिंग वाले पे और यहाँ पर हम सबसे पहले करेंगे, यहाँ पे हम करेंगे टेक्स्ट इक्वल टू स्प्लिट और text value, text value comma किससे स्प्लिट करना है, कॉमा से, क्योंकि हमने सब में क्या दिया था, कॉमा दिया था। और जब ये स्प्लिट हो जाएगा तब हम यहाँ पे करेंगे फॉर एच टी, टी हम एक वेरिएबल ले रहे हैं T N T X T, और इसको हम यहाँ पर डाल देंगे टी और इसको कर देते हैं नेक्स्ट। अब अगर अभी आप रन करेंगे तो अभी ये सेम ही आवाज देगा,
A. C. 2. A. S. 3.
तो ये अलग-अलग बोलना आप शुरू कर दिया। लेकिन अब इसमें कैपिटल कौन है, स्मॉल कौन है, ये जानना है। तो इसके लिए, तो इसके लिए भी बहुत ही सिंपल सा तरीका है। तरीका क्या है, देखो अभी यहाँ पे आपको पता है ना कि पैंसठ से नब्बे तक क्या होता है, ये कैपिटल ए के लिए है, संतानवे से एक सौ बाईस क्या है, संतानवे से एक सौ बाईस स्मॉल कैप, स्मॉल कैरेक्टर के लिए है, और अड़तालीस से संतावन क्या है आपका, नंबर के लिए। तो यहाँ पे हम कंडीशन डाल देंगे। अब इसे हम बड़ा करते हैं और यहाँ पे करेंगे if A S C, A S C T. अब ए एस सी टी हम क्यों कर रहे हैं वो ध्यान, ध्यान दीजिएगा। ए एस सी कोड होता है vba में, जिससे क्या होता है किसी भी कैरेक्टर का नंबर निकाल देता है। जैसे चलिए मैं बताता हूँ, इक्वल टू, चाहे ये एक काम करो, यहाँ पे कर दो आप text name equal to A S C T और इसको यहाँ पे स्टॉप करके इसको रन करो आप और इस पर क्लिक करो। जैसे ही आप एफ एट प्रेस करोगे और इसको एफ एट प्रेस करो तो देखो यहाँ पे क्या आ गया, 81 आ गया। तो देखो कुछ तो लॉजिक आपका क्रिएट हुआ होगा यहाँ पे कि अब नंबर निकल गया तो हम कंडीशन दे सकते हैं कि पैंसठ से नब्बे के बीच में हो तो इसका मतलब क्या है, कैपिटल होना चाहिए, राइट। तो यहाँ पे चलो और यहाँ पर करो आप, यहाँ पे कर दो आप if S C T equal to, sorry greater than equal to कितना, 65 ना, तो 65 and S C T less than equal to 90, then क्या ये टी वैल्यू क्या होना चाहिए, तो हम यहाँ पे कर देंगे speak, speak value equal to capital, space देकर यहाँ पे डबल कोट दे दीजिए, बंद कर दीजिए और एंड यहाँ पे टी लिख दीजिए। और यहाँ पे हम क्या कर देंगे, लिख देंगे स्पीक वैल्यू, राइट। उसी तरह तीसरे दूसरे वाले के लिए हमें कंडीशन देना होगा, तो इसी को जस्ट कॉपी कर लीजिए और यहाँ पे पेस्ट करके कीजिए। दूसरे वाले का कहाँ से नंबर है, संतानवे से एक सौ बाईस, तो इसको कीजिए संतानवे टू एक सौ बाईस, देन ये क्या होगा हमारा स्मॉल होगा। और उसके बाद अगर ये 48 से संतावन के बीच में है, 48 टू 57, तो फिर ये क्या होगा, हमारा नंबर होगा, तो हम यहाँ पे नंबर लिख देंगे। अब आप यहाँ पे इसे रन करो, तो यहाँ पे अगर हमने इस, अभी इस पे क्लिक किया स्पीक,
Capital Y. Small m. Number 4. Capital L. Small h. Number 5.
डन, तो ये आपका यहाँ पे क्या हो गया, CAPTCHA आप अपने USERFORM में भी लगा लिया। अब आप इसको अगर सुनना चाहते हैं तो सुन भी सकते हैं और रिफ्रेश करना चाहेंगे तो रिफ्रेश भी कर सकते हैं। अब रही बात कि ये दिखना नहीं चाहिए यहाँ पे, तो आप क्या करो, देखो आप जब इसको क्लोज करोगे तो ये दिख नहीं रहा है ना, राइट। अब इसी में अगर हम इसको सेलेक्ट करें और इसको सेलेक्ट करके इसको सबसे लास्ट में कहीं रख दीजिए, या आप चाहते हैं कि कोड के थ्रू क्या हो, ये बड़ा छोटा हो जाए, तो वो भी कर सकते हो आप। तो हम बड़ा छोटा नहीं करेंगे, इसे क्या करेंगे, एक सबसे लास्ट रो में डाल देंगे कहीं। और अगर आपको लगता है कोई इसे डिलीट कर देगा तो इन जो आपने ये प्रोसेस किया है इस चीज़ को बनाने के लिए, उसका एक माइक्रो रिकॉर्ड करके USERFORM इनिशियलाइज के समय उसको रन करा दीजिए, और USERFORM जब क्लोज हो तो ये डिलीट हो जाए। तो आई होप आप लोगों को ये लॉजिक और ये मेथड अच्छा लगा होगा कि आप कैसे अपने एग्जिस्टिंग एप्लीकेशन में जिसमें आप बना रहे हो उसको एक अच्छा लुक देने के लिए आप CAPTCHA डाल सकते हैं। उससे आप स्पीक भी कर सकते हैं और रिफ्रेश भी कर सकते हैं। अब इसके साथ अगर आपका कोई कमेंट हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें, वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर कर दें। तो चलिए इसी के साथ धन्यवाद।